आज मैं बनाऊंगी एलोवेरा की सब्ज़ी। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे होंगे इतने सारे एलोवेरा का लिप्स देख करके, तो आप गलत नहीं सोच रहे हैं, लेकिन मैं एलोवेरा की सब्ज़ी नहीं बनाने वाली हूँ। मैं मजाक कर रही थी। आज मैं एलोवेरा का एक बहुत ही बेहतरीन यूज बताने वाली हूँ। ऐसे तो बहुत सारे इसके यूज हैं जो आप लोग जानते हैं। स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और हेल्थ के लिए इसे खा भी सकते हैं, इसे अपने शरीर में या फिर बालों में, स्किन पे लगाया भी जाता है। अगर पेट की समस्या है तो पेट की समस्या भी इससे दूर होती है। बहुत सारे बेनिफिट आप लोग जानते होंगे। एक न्यू बेनिफिट है, इसे पौधों में भी यूज किया जाता है। इस पौधे का यूज पौधे में कैसे करें, तो चलिए आज एलोवेरा के लीव्स का एक फर्टिलाइज़र बनाने वाली हूँ, जो कि मैं अपने पौधों में यूज करती हूँ अक्सर। हाँ, हर श्रृंगार का पौधा में जो इतने जल्दी फ्लोरिंग आने का राज है वो भी यही है। मैं उसमें एलोवेरा का ये जो जेल बना रही हूँ, ऐसा मैं बना करके उसमें भी डाली थी। यही राज है कि वन ईयर के अंदर ही बीज से लगा हुआ हर श्रृंगार का पौधा उसमें फ्लावरिंग करने लगा है। तो इसके बेनिफिट बहुत सारे हैं, सभी पौधों में इसे यूज किया जा सकता है और कैसे यूज किया जाएगा ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो में बने रहेंगे लास्ट तक तो आप देख पाएंगे। सबसे पहले आपको एलोवेरा घर में लगाए होंगे तो एलोवेरा जब बढ़ने पर आता है तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ता है, आपको पता होगा। इसे जब बढ़ना शुरू होगा तो बहुत बढ़ता है। आप स्टार्टिंग में लगाएंगे तो थोड़े प्रॉब्लम होते हैं, समझ नहीं आता कि इसे कैसे केयर करना है। अगर अच्छे से केयर करने लगेंगे तो इसमें ग्रोथ बहुत ज़्यादा होता है और जब ग्रोथ हो जाए तो उसका यूज करना भी आना चाहिए। तो ये सारे लीव्स मैं कट कर ली हूँ उसमें ज़्यादा ग्रोथ होने के कारण, और इस लीव्स से मैं बनाने जा रही हूँ फर्टिलाइज़र, जो कि अपने पौधों में डालूँगी। इसमें है कि आपके कटे फटे जो भी लीव्स हैं, ख़राब पत्ते भी हो गए हैं, उसे भी फेंकने की ज़रूरत नहीं है। थोड़े से जो आपके ख़राब हो गए हैं उसे हटा दीजिए और बाकी जितने लीव्स हैं उसे यूज में ले सकते हैं। इसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। जैसे मैं कट कर ले रही हूँ वैसे ही इसे कट कर लेना है। छोटे बड़े पीस काट सकते हैं, बड़े पीस भी काट सकते हैं। छोटे छोटे काटेंगे तो जल्दी फर्टिलाइज हो जाएगा, इसलिए मैं छोटा पीस ही काट रही हूँ सब्जियों के जैसे। आपको देखने में लग रहा होगा कि मैं इसका सब्जी बनाने वाली हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका लोग फ्राई करके भी इसे खाते हैं, जिन्हें पेट की समस्या होती है वो। और इसका बाज़ार में जूस भी मिलता है, एलोवेरा जूस करके, और पतंजलि में बहुत ज़्यादा मिल जाएगा आपको, तो वो सब लोग खाते हैं।
तो चलिए मैं इसे कट कर ली हूँ और कट करने के बाद इसे करना क्या है, आपको वन लीटर पानी में इसे डाल देना है। मैं इस डब्बे में डाल रही हूँ और इस डब्बे में ही इसे फर्टिलाइज़र बनाऊँगी। तो सभी पत्तों को जो मैं कट की हूँ सबको डाल दी। इसके बाद इसमें पानी डालूँगी। पानी इतना डालना है कि एलोवेरा जितना आप डाले हैं वो डूब जाए। अगर ज़्यादा भी डालना चाहते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैं इसमें दो लीटर पानी लगभग डाल दूँगी। ये दो लीटर का ही डब्बा है तो मैं इसमें भर कर के पानी डाल दे रही हूँ ताकि ये जब फर्टिलाइज हो जाए तो मैं पानी आसानी से निकाल पाऊँ और फिर कुछ और दिनों के लिए इसे छोड़ दूँ इसी में। तो जब इसे मैं डाल दी हूँ, अब इसमें एक चीज़ और डालना है, वो क्या डालना है देखिए, इसमें डालूँगी थोड़ा सा मीठा ताकि फर्मेंटेशन जो है आसान हो, जल्दी हो, इसके लिए इसे डाला जाता है। ज़्यादा नहीं डालना है, मैं लगभग दो, दो चम्मच के हिसाब से दो लीटर पानी लिए हैं तो इसमें डाल दी हूँ। तो ये जल्दी फर्टिलाइज हो जाएगा, इसीलिए इसे डाला जाता है। दूसरा फर्टिलाइज़र मैं बनाई हूँ केक फर्टिलाइज़र, जिसे सरसों खल्ली का फर्टिलाइज़र बोलते हैं। तो ये देखिए, इसे भी मैं आज सुबह ही भिगो दी हूँ। तो इससे बनने में कम से कम दस दिन लग जाता है, तभी इसका यूज सही होता है, मतलब सही अच्छा बेनिफिट मिलता है। तो इसे मैं डाल दी हूँ, इसमें भी मीठा डाल दे रही हूँ। जब ये नीम केक खल्ली जो है अच्छे से घुल गया, उसके बाद मीठा डाल दी। अब इसे मैं डेली चला दूँगी और चलाने के बाद इसको कम से कम एक सप्ताह नहीं तो दस दिन के बाद इसको यूज करूँगी अपने पौधों में। तो चलिए आज मैं यूज करने वाली हूँ अपने पौधों में क्या चीज़, ये है नेक्स्ट डे का रिजल्ट। तो नेक्स्ट डे हल्का सा इसका कलर देखिए डिसकलर हो गया है और इसमें कुछ जो इसके फर्टिलाइज हुए हैं वो पानी इसमें आ गया है। कलर देख रहे हैं इसका थोड़ा सा दूसरा तरह का हो गया है। तो इसमें मैं इसको पानी में डाल दे रही हूँ और इसमें कुछ ज़्यादा पानी मैं मिक्स नहीं कर रही हूँ, बस थोड़ा सा पानी मिक्स की थी क्योंकि ये दूसरे दिन का ही है। अगर ये चार पाँच दिन हो जाएगा तो इसका मतलब रिजल्ट ज़्यादा बढ़िया होता है। मैं ऐसे ही मैं आपको इसको स्प्रे करके दिखा रही हूँ कि इसका यूज कैसे किया जाता है। अगर आप चाहें पाँच दिन बाद यूज करेंगे तो इसमें वन बाई फोर्थ हिस्सा डालना होगा, माने फोर्थ हिस्सा पानी और वन हिस्सा इसका फर्टिलाइज़र डाल करके ऐसे सारे पौधों में स्प्रे करेंगे तो आपके पौधे पे जितने भी फंगस लगे होंगे ख़त्म हो जाएंगे। और अगर नहीं लगे हैं तो सारे पौधे पे स्प्रे ज़रूर करिए, कोई भी फंगस नहीं लगेगा। तो मैं हमेशा ये सप्ताह में या फिर पंद्रह दिन पर ये करती हूँ, नहीं तो नीम खल्ली का स्प्रे भी कर सकते हैं, सॉरी नीम तेल का भी स्प्रे कर सकते हैं। तो नीम तेल का स्प्रे कैसे करते हूँ आने वाले वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो अभी देखिए ऐसे ही मैं स्प्रे कर दे रही हूँ सारे पौधों पर और ऐसे ही हमेशा करती रहती हूँ, इसलिए सारे पौधे अच्छे से चल रहे हैं, किसी में किसी प्रकार का भी फंगस अटैक नहीं किया है अभी तक। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you friends, thanks for watching, take care, bye bye. अपना ध्यान रखिए और अपने परिवारजनों का ध्यान रखिए।